सुकन्या आखिर यह नई लड़की कौन है मैंने तो इससे पहले कभी नहीं देखा अरे ये तो जगा जगा उन्ने वाली तितली है एक जगा ठैर कर जिन्दिगी बसर करना इसके बसका नहीं क्या डादा देखके यह अपनी चाट को पूरी करोगे क्या शक्कर सुंगने से स्वाथ का पता नहीं चलता कर दो जोगी क्या समसान जाना था दादा दादा कौन है अच्छा बोलो छोगरे तू अपनी कीमत बता पचास रुपईया पचास रुपई तो बहुत होते हैं पर मुझे नहीं खरीच सकते हैं नहीं चाहिए तो जाओ ना जाके काय काही दूथ निकालते रहों यह तो वाकई कमाल की है इसके लिए इतने तो चलेंगे चला मैं 50 रुपे देता हूं सो रुपे मुझे कोई 20 रुपे भी नहीं देता और यह सौ रुपे मंग रही है तो बहुत जादा हो जाते हैं तो रोका किसने है जाओ ना पहले तो 50 ही मंगे थे गलत बात है तो ही कहा इसलिए तो मैं सड़क पे हूँ अगर मैं इतनी अच्छी होती तो शादी करके घर बसाली होती अरे जाया ना अरे बुठे चल निकल जाते हैं और फिर पांच पैसे दस पैसे के लिए इंसानों को खरीद कर उसे दूसरे किसी जगह पर बेच देता है और इस तरह उसने बहुत सारे पैसे कमाए आज वो आशो आराम से रहता है यहां तक कि उसने कानून को भी खड़िया है और अभी तक यह शोदा मा कॉफी दोगी क्या मुझे हाँ देती हूँ शक्कर अच्छे से डालना कॉफी में कम नहीं होना चाहिए हाँ हाँ ठीक है डाल दूँगी बिकार की किताबी क्यों पढ़ती हो अच्छी किताबे पढ़ा करो अच्छी किताब कहां मिलती है दादी अब वहां पे तो पूरानी किताबे है अगर तुम्हें इंट्रेस्ट नहीं पढ़ने में तो पढ़कर मैं सुना दूँगी सुनोगी ना ठीक है पिताजी ने मुझे बताया था आप जब सर्वीस में थी तो आपने ही किताबे लिखी थी हूं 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 यह वाली क्या है तो फिर यह है यह तो जरूर होगी यह लिखी है क्या आपने है यह होगी का दी कौन से किताब है कि तो फन बिगीज तुम्हारे अंदर जली आग को थोड़ा बर्दाश्ट करो वो अपने घाव से अंदर ही अंदर तडप रहा है अपने अंदर के अंधेरे को खत्म कर दो अपने मन के गंदगी को निकाल फैको तल्वार की वार से बचकर तुम भूलों से जखमी मत होना कि तुम अपने दुख दर्द के आंसों में मत दू जाने जिस पल कर तुम इंतजार कर रहे थे वो आ गया तुम प्रलय के लिए बनाए हुए हधिया नहीं शिकारी की नजर में तुम एक खुखाद जानवर हो कसाई के हाथ का छूरा बनो सीना चीरने वाला दाहाड बनो मृत्यू का साधन बनो दुष्टों के लिए मौत ही आखरी फैसला है ये लिजे दादी पढ़के सुनाईए कि दादी इसे स्टॉरी का नाम क्या है कि आप कि अधाए कि अधाओ है कि अधाओ है कि है कि अधाव कि तो कर दोगाई को लुच जो बहाई को लोग्जाओ जोग्वज़ अन्योट जोग्चाओ Всё कि जोगे को लोगे के लुचाओ जोगे को बहुचाओ जोगे कि आ हाया आपकी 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 पना! कि इस तरह गली-गली नाच के कब तक जिंदकी का गुजारा करेगी तुम सब को गाड़ी में डाल दे तू मेरी बात मान जा जल सब कंदर कर कितने आदमी हैं चार लोग हैं घ्यान रखना अगली बार जादा लोग चाहिए यह लिए नामस पाच लोग हैं भाई एक दो तीन अगली बार और अदो जाधा चाहिए पुरा करने वालों के साथ बुरा होता है यह सिप कहने की ही बात है इस कल्यूग में पा तुम्हें गोदबराई रसम के लिए ले जा रहे हैं जाओ बाई इसको काम पर रख लो और मुझे खुछ पहें जाओ गाड़ी में बठाई से नहीं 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 जाओंगे मुझे मजदूरी की काम पर मत बेजिए ए बेवडे किसी को जबरदस्ती मजदूरी करवाना यह ह अगर पैसे चाहिए तो पहले अपनी पत्नी को मना तुम लोग इंसानों का धंदा करते हो वो गिरी सहाब के अन्याय को रोकने के लिए कोई भी सामने नहीं आया अरे तुम मत गलत समझना मैं तो अपने गाओं के मर्दों के बारे में बोल रही हूं तुम तो बाहर गाओं से आये हो मैं तुम्हें ऐसा नहीं बोल सकती तो मुझे गलत मत समझना पता नहीं वो गिरी सहाब को कौन मारेगा दस साल पहले बिल्दिंग के काम के लिए बोल क और लोगों से गलत काम करवाया उसने उसकी नियत ही गलत है वो दो चार घुंडे अपने पास रखता है और फिर पांच पैसे दस पैसे के लिए इंसानों को खरीद कर उसे दूसरी किसी जगह पर बेच देता है और इस तरह उसने बहुत सारे पैसे कमाई आज वो आशो आराम से रहता है यहां तक कि उसने कानून को भी खड़िया है और अभी तक वो राजा बनकर आजादी से गलियों में इदर उदर घूमता फिरता रहता है यह लिंगी जा मेरी बहादूरी के उपर एक मस्त गाना का भाई हमें छोड़ दो हम भगवान के बच्चे है और हमें इंसानों के बारे में इस तरह गाना नहीं गाना चाहिए अमारी कुल देवी नाराज हो जाएगी विंती करती हो भाई हमें जाने दीजे अध्या आपकर दीजे इन्हें जाने दीजे आपके हाँ छोड़ देओ एक बात सुनू इस दुनिया में अपनी जान को हधेली पे रखकर दूसरे जान को पैदा करने की ताकत सिर्फ औरत में होती है अगर औरत नहीं होती तो इस दुनिया में कोई भी नहीं होता तुम्हें पता ही होगा ये जो तुम दुनिया में मर्द बनके घूम रहे हो उसक कोई औरत अगर गंगा की तरह नाराज हो गई तो उसको रोकना शिव जी के लिए भी मुश्किल होता है कि अचेए कि अचेट अचेड़ फिले भी में नहीं हम नहीं के लिए नहीं हो सब्साव कर देचे़। अजाएं अचे़ थे निए प्रसे डाज मेरम से अचे़। मेनम मर जाएका मेनम मेनम क्या कर रही है जान aja Willing जन की कीमत नहीं समझते हैं ये लो Craig मजदूरी पे भेजने वाले लोगों को मारून ही तो क्या करू । अब मारला ही चाहतीD कौन हो तुम लोग मे Dafna मेडम, मेडम हम लोगों के अपशने से पहले इन सब लोगों को उसने मार आए मैडम, उसने मार आए कोऊन हो तुम लोग नाम कया है तुम्हारा? कारनख ये कौन है? वहान है यादमी, जो किसी से बात ही नहीं करता धेड़ से आये बाहर हाती के समान है ये इसके अंदर पागलपन जादा है और गुस्सा भी जादा है ये मेरे पीता है वेदा इसमें क्या है ये किसले रखी हो तुम्हें तक्लीफ देने वालों को मारने के लिए अगर तुम्हें कोई तक्लीफ दे जरा भी ना सोचो और हात में जो भी आयों से उठाकर मार दो ती पिदाजी तो ये पिदाजी कि दक हां जाना है भाई मुझे उस पीपल के पेड के पास छोड़ दो आओ बेठो आओ आओ और अजय को अब बचाओ, बचाओ। बचाओ, बचाओ। इठी की साऀों शोड़ की से जर नहीं शोड़ू से युँ आँ अधर लाइट चली गई है आने में थोड़ा टाइम लग सकता है अरे अरे सर सामने पान की दुकान में आग लगे यह सर वहां क्या हुआ जाकर देख ठीक है सर यह चलो चलो हुआ है तू कौन है क्या चाहिए तुझे लगता है तू गलत जग हागई बोल जाना क्या चाहिए तुझे तुझे मैं चाहिए हूं तुझे लिए यह हुआ है तुझे दा कर दो तुझे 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 नक तुझे हुआ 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 ह मर गया मर गया ये कर दो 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 हम शचराबस आफैंछ करता हम शन्योट आरओ मिजशन आरओ धिस जय हलeling कि तुम दोनों ने रुद्रा को मारा है गाव में यही चर्चा चल रही है कि बहुत बेरहमे से कतले किया है मेडम किस नहीं किया लड़की लड़की कि वो भी था कौन था उसके साथ वो दिखने में शेर की तरह था आग भंग किया हुआ था उसके चेहरे पर एक अजीब सा गुस्ता था उन्तों ने इसको मारा वेदा तनक आप इतना यकीन सा कैसे कर सकती है मेडम इस पत्थर को हथ्यार बनने से पहले मैं इससे परिचित हो चुकी हूँ जरा भी मत सोचो तुम हिम्मत करके जाओ दोनों इस गाओं से बाहर नहीं जाने चाहिए इस गाओं में तुम दोनों का काम हो गया अगला शिर्ली कि तुम लोग जा सकते हो कि गिर्जा मेडम कि नमस्ते मेडम कि रमा मेडम गिर्जा मेडम आई है कौन लॉयर गिर्जा आज तक एक भी केस नहीं आ रही है मेडम थैंक यू फॉद इंट्रोडक्शन मैंने हार के ही जीत हासिल की है कि कुछ साल पहले तक मैं हार के ही परिवार चला रही थी उसी का फल है कि आज जी मेरे घर के बाहर इंतिजार करती है मेडम दरसल बात यह है ठीक है मेडम अंदर लेटा हुआ आदमी क्या कह रहा है रमा सारे सवालों का जवाब मिलना चाहिए यह जिसने भी किया है मैं उसे नहीं छोड़ूँगी पुलीस क्या होती है मैं बताऊंगी पुलीस स्टेशन में घुसके मारने वाले के बारे में तुमें अच्छे से पता होना चाहिए रमा हम जानती हूं आप उन्हीं जानती है इसलिए यहां आई है यह भी मैं अच्छी तरह से जानती हूं वेदा, he is my client, sorry, he was my client, but now the hunt has begun. और अब उससे रोका नहीं जा सकता. शांती एक भ्राम है, इंसा ही हकीकत है, और अब जो हो रहा है, वो इश्वर भी नहीं जा सकता. कर बदल सकते हैं, क्योंकि इस वक्त इस यूद की जरूरत है, इसलिए वक्त भी इस यूद का साब दे रहा है, वेदा, वो बिल्कुल नहीं डरता, और माफ भी नहीं करता. अरे, रुको, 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 ये तो वीरा है ना, ये मंदिर की चाभी लेकर क्यों जा रहा है, चाभी तो पुजारिक पास होनी चाहिए, इसके पास कैसे आई, एह, ले चलो, ले चलो, का अरूँ कि करता पास का ये अरुजे टबसाईज है एह, गिल्तन चाहिए आपना जना झाल वेरा मैं तुम्हारी तारीफ करता हूँ हम गांवालों को तुम जैसा ही लीडर चाहिए अब तुम ही बताओ हम लोग इसके साथ क्या करें कुछ नहीं इसका सर मुडवाके मुख आला करके गधे पर बैठा कर पूरा गाउ घुमाना चाहिए आप कैसी बात करते हो इसकी कमीना कहीं का तो वो तू है जो गांओ के आसपास चोरी करता रहा अब पकड़ाया है हाथ लगाता है क्या बे क्या है एक चोर को तो तुम पकड़ नहीं पाए और बे मतलब सारा इल्जाम गांवालों पर लगाता है बहुत ही घटिया इंसान हो तुम भाई ये लोगों को कोई फरक नहीं पड़ता और तो बच्चा हो या बुड़ा हो ये लोगों के हाथ में पावर है इसलिए ये लोग कुछ ज्यादा ही उड़ते हैं अगर मैं उस दिन गाउं में होता तो वो दिन तेरी जिन्दगी का आ अच्छा ठीक है माफ कर दे ये बेवकूब समझता है क्या हाथ जोड सर जुका माफ ही मांग तर वो जैसा कहरा कीजिए कि मुझसे गलती हो गई मुझे माफ कीजिए कि निकाल कि अभी तुम्हारा टाइम अच्छा था तुम बज गए अपनी पत्नी से आरते उताने के लिए बोला क्यों भाई योग तो इसे कहां जारो लेके जोड़ के शादी के दिनी दूले को फुलिस से पकड़वा दिया तुम लोग बरबाद हो जाओगे सत्यानाश होगा तुम्हारा अरे ऐसे क्यों चिला रही हो घलती किया तो सजा भुगते गाही ना तुमने एक लड़की की जिन्दगी नरग बना दी है इस औरत का श्राब हम लोगों को ले डूबेगा वेदा अगर ऐसा ही चलता रहा तो को मुझे नहीं लगता कि तुमारी शादी होगी तुम लोग कावी सुखी नहीं रोगगे सम्परवाद हो क्या ची सत्या तुमारा अरा अरे मैं दोते होगे औरे शंक्री शंक्री वो देखो है चुप्राइब कर दो कि अरे यह तो बहुत अच्छा हुआ मेरी बात सुनो हम आराम से बैठ कर भी बात कर सकते हैं अगर हमारे गाम का लड़का ऐसा करेगा तो क्या करोगे तुम बोलो ऐसे लोगों की पत्नी विद्वा बनती हैं अगर उसकी शादी उस बीरा से हो जाती तो इसकी जिन्दगी खराब हो जाती वेदा ये तो हमारी पक् है उसकी चिंता नहीं करता ये इनसान हीरे की तरह है और अपनी जिंदगी इमानदारी से जीता है तुम्हारी लड़की भागेशाली है जो इससे उसकी शादी हुई हां सारा गाउं तुम्हारा जैजेकार कर रहा है और तुम वहां मूर्ती बने खड़े हो कुछ बोलो क्या मेरे बेटी का ख्याल रख पाओगे हां क्या ख्याल रखोगा अरे देखो यह अंदिखाए अरे पुष्पां तुझा अख्ला पथी मिला है वललला वला वलला वलव मेरा तो मन कर है कि इस बुड़िया का कलेज़ा काट के रख दू मैं मेरे वेदा में क्या कमी है बता वो क्या है कि जब थोड़ा सा गुस्सा होता है या डर जाता है तो तो थोड़ा तोतला हो जाता है हाँ और ऐसी कोई कमी नहीं है वेदा में हाँ बता तो हो गया सो हो गया वो हकला हो या गुंगा अब कुछ नहीं हो सकता तुमको शादी स्व या वेदा भाई तहां जा रहे हो मैंने सुना आपका शाधी कर ली मैंने तो आपको बहुत ही होशियार समझा था लेकिन आप भी वैसा ही निकले यह चाप्चा क्यों उल्टा बल्टा बात कर रहा है बात बता दया मिठाई खाने में तो बड़ी स्वादिश्ट होती है तो इ मुझे क्या लेना देना तुम खुद ही भुक्तोगे हां कि आरे मैं दामात का स्वागत है तैंक पूरे ओंके है ओ अगर तुम चारों मर गए तो पूरा गाहूं मर जाएगा क्या हूँ हूँ अखेली मुझे डर लगेगा ठीक है यहीं रुको का इंतजार करते करते पेट में भूग के सारे कीडे भी मर गए चलो अब जल्दी करो खाना खालो आके वेदा चलो यहां से जलो ना कि जंकरी क्यों वेदा बुझे भरोसा नहीं है इन पर कई जहर मिला दिया हो तो अरे रहे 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 नाम के बजाए शयतानी दमाग चला रही हो घर आए महमानों को जहर देना हमारी परपरा नहीं है इस भी मैं तुम पर भरोसा नहीं करूं है गंदे दिमाग में सिर्फ इनसान नहीं है चुपचप खाना खाओ थूस ना वेकर में हमारा नाम क्यों खराब कर रही हो खाओ ना चुपचाप मैं नहीं खाऊंगी भले ही मैं भूकी रह जाओ लेकिन इन लोगों पर भरोसा नहीं करूंगे खाये की नहीं तो जीए के कैसे तो थूस ले ना संकरी मुझे बहुत तार ले राजा हाथ सुहाग रात है जाओ अब सुभा मिलेंगे दुले राजा हमने तुम्हें ये सब इसले खिलाया क्योंकि हमारे हार इवाज है लेकिन रात में अपना काम ठीक से करना समझ गए दमाज जी अरे वहां अब मेरा वेदा सुहाग रात बनाएगा अब वीर साइनी की तरह जागा जंग जीत कर आओ बेटा ये कोई जंग से कम थोड़ी ना है अपनी पत्नी पर प्यार निशावर करना होता है और ये काम बहुत बड़ा काम होता है समझ गये संकरी डर लग रहा है मुझे अपने डर पर काबू करना होगा वेदा कैसे अरे आसान है पानी में कूदोगे तो ही तहर ना सीखोगे तुम क्या इसको यूद्व भेजने की तयारी कर रही हो हमारे प्यारे मौसुम वेद आपको लेकिन एक बात है पत्नी के सामने जाकर तोत्ला ना मत अपने पुरुशार्थ को कायम रखना जो ना चोड़ा ग हो अच्छा शर्मा रही हो अरे क्या हुआ है कि पुश्पा ऐसे घूर क्यों रही हो मुझे तुम किस गाओ के राजा हो हां तुम मुझे इस्तमाल करके मुझसे खेड़ना चाहते हो मूर्ग आज कौन सा भूठ सवार हो गया तुम मेरे साथ सुहागरात मनाने आए हो क्या पास में मत आना वहीं खड़ी रो दूर-दूर से बात करो मुझसे तुम बहुत सुंदर हो क्या जो मैं तुम्हारे प्यार की धोखे में आकर तुमसे प्यार करने लगोंगी ऐसा समझाए क्य अरे ऐसा कब कहा था तुम्हें नहीके दिये मैंने तुमने मुझे जिनदकी दिया प्यारे प्यर पकड़ मैरे पैर पकड़ के बैठ जाऊ प्रमेश्वार होता हुआ जा अञा ISA पा पास मत आना वहीं ब्रौझ अ क्यों डरते क्या मैं डरता नहीं मैं वेदा हूँ तो पस अब निकलो यहां से वेदा वेदा इतनी जलती आ गया अरे बहुत डरी हुई है वो मुझे देखते ही जोर-जोर से रोने लगी बाभी रोई और तुझे पसीना आ रहा है इसलिए पसीना आ गया और तुझ लाने लग गया तू कितना बड़ा शूर वीर है है हुए वो साम मैंने खिड़की से देख लिए यह भी देख लिया आँ हमने भी देख लिया तुम्हारी नीर्ता को तुम लोगों ने भी देखा संकरी हुन करी वो लड़की नहीं है भूत की अम्मा है महिश्टासूर की बहन है अगर मैं साफधान नहीं रहता तो गला कट जाता मेरा मर्दों को ना इस तरह नहीं घबराना चाहिए शांत हो जांत हो अरे कैसे शांत रहो अगर ये बात गउवालों को पता चल गई तो क्या हिस्जत रह जाएगी मेरी हम लोग बोले तब जाकर पता चलेगा तुम लोग भी तो ऊपर वाले तो पसीने शुट गे तुमारे कैसी गड़ी राच चलो चलते हैं रुक इतनी जल्दी कैसे पता चलाव तुना रात को पसीने पसीने होगा एसे चुप कर यार तो कितने कमीने हो संकरी ते तो कि आजाओ बीकी वेदा भावी आ रही है कि चलो पूश्पार जरा इसके नखरे तो देखो लोगों के सामने किते बोली बन रही है बच्पन से ही मेहनत मजदूरी करके कश्ट उठाके हमारे घर को चला रही थी अब इसका तुम खयाल रखना हमें पूरी उम्मीद है कि नोटंक की वाज बुढ़िया को तो मैं जील नीपाली मन का ने घर धबादू अरे हो अकला मेरी बेटी जरा अंदर चलो क्यों बेटा अंदर चलो बताती हूँ मैं कल से देख रही हूँ कि तुम सबके सामने हकला हकला बोलके मजाग उडाती हो इसके बाद अगर मेरे पते का मजाग उडाया ना तो समझ लेना तुम्हारा पती है मेरे से शादी करने के बाद वो हकला हो या टकला हो पर वही मेरा पती है हम दोनों चार दीवारी के तो मैं उसका सर कटकर फेक दूँगी चलो अब निकलो यहां से निकलो वेदा जो भी कहो तेरी पत्नी ने उस बुड़िया का बहुत अच्छा सबक सिखा दिया प्यारे दामाजी पूदी का अच्छे से ख्याल रखेंगे जरूर रखेंगे जरूर रखेंगे हाँ जल्दी चलो जल्दी चलो नहीं तो बस निकल जाएगी क्या वेदा भाई लोगों की उंगलियां गी में रहती है तुमने तो पूरा का पूरा टब भाई उठा लिया है पड़े खिलाड़ी अपी पकबाद बंग कर इतने सारे लोग बीच सड़क पर क्या कर रहे हैं यह क्या वेदा हम में से किसी को बताए बिना ही शादी कर ली क्या हम तुम्हारे अपने नहीं है वह अचानक ही शादी हो गई ना बाई पहले आप सीट पे बैढ़ जाए फिर बात कीजिए तुम मेरा मुझ क्या देख रहे हो बस से नीचे उत्रो यह सबलब क्यों उत्रें क्या रखना है अरे वेदा की शादी के तोफे हैं तुम लोग लेकर आए प्लीक बसको प्राइवेट टेंपो बना दिया है लोगोने देखा ना हमारे भाई का कितना नाम है आज पास के गावाल उससे मिले आए हैं हाँ भाबी हाँ वो एकदम चाल सी खूबसूरत तुम्हारी पत्नी बहुत ही सुन्दर है नजर न लगे उसे तो मेरा वेदा भी कुछ कम है क्या सबकी मदद करने वाला प्यार निचावर करने वाला बिल्कुल श्री राम चंदर जी जैसे तो क्या मैं तुम्हें सुर्पनक्षा दिख अच्छों रही हो सुनिया भावी बहुत से लोग आएंगी जाएंगे कुछ भी बोलेंगे लेकिन मेरा भाई बहुत अच्छा अद्मी है उसके अंदर कोई भी बुरी आदत नहीं है तो मिससे ले जाओ मैं दूसरा धून दून रहे हैं तो मेरा कैनल पर वेट करना मैं वा मैंने सब कोईता और कटारी चुपा के रख दी है मेरी जो बाई आख है ना आज बड़क रही है संकरी किसी और दिन करते हैं तुम मर्द नहीं है क्या तो जाके दिखाना क्या अपनी वीरता और उसने कुछ कर दिया तो तो तू उस पर हावी हो जाना एक काम करो ना तुम अभी मेरे साथ अंदर चलो ना क्या मैं कबाब में हड़ी बनूं क्या बस एक बात मालो संकरी तुम दरवाजे के पास बैठो ना तुम मैंदाने जंग में जा इस जंग को प्यार से जीतना मर्द के शान है और अगर इस जंग को प्यार से जीत लिया तो सारी जिंदेगी व हुआ हाँ हाँ हा जो भी होगा आज मैं देख लेगा है जंकरी मुझे और जीना है बेटा मैं इस जल्दी नहीं बारूगी तु देख लें संबाले मुझे नहीं आ रहा हूं करी पेरी बात तो सुनो बाहर ही सोना पड़ेगा क्या मेरा वेदा शादी करके आए आए हो रात को सब कुछ ठीक हा ना वेदा ने बहुत प्यार верж की ना रात को सब किश्क कहाना वेद भूहत प्यार हीःन reinforce प्ःदान में घृँ में तकली तकलीफ होती है ना इसलिए वे हैं यह हैं Western यह देखने आई कि मैं जिन्दा हूँ या मर गया नहीं नहीं यह बात नहीं है वेटा तुम्हारी पत्नी ना बहुत हूश्यार है मुझे लगता है बहुत अच्छे से ग्रिहस्ती समाल लेगी क्यों वीरों के वीर नीद अच्छी आई लग रहा है क्यों भाबी सफाई कर रह आधी लगता है तुझे बढ़ा ना आ यहां कि नंआ यह पलता यह वो मुझे अपने पास आने ये नहीं देती है अब सुबह में सुरज मुख़ी बन जाती है और रात होते ही नागफ़नी बन जाती है क्या करूँ मेरी समझ में नहीं आ रहा है तो प्यार के फूल का आस्मान से बर्स देंगे तू क्यों नहीं कुछ करता है मैं समझ गई Weda क्या समझ गई खांप हम लोग हे ना एक हासी को क्या से बढते हैं जन्जीर से ओं तु जन्जीर से बानदएगे क्या मैं इसे वह वाली जंजीर की बाते नहीं कर रही हूं मैं प्यार की जंजीर की बाते कह रही हूं मन से मन मिलेगा तब प्यार की बरसात होगी पती जब पतनी से हार जाता है ना तो उसे बहुत खुशी मिलती है ऐसा है क्या यार जा रही है यह कहानी एक गाउं की है चामुंडी देवी महिससुर का वध करने के बाद अपने रुद्र रूप को शान्त करने के लिए यही पर बैठ के तपस्या की उस समय शिरली नाम की आदिवासी लड़की माता जी की सेवा करती थी शिरली की भक्ती को देख कर और उसकी विंती को सुईकार करके चामुंडी माता गाउं में ही रह गई उसके बाद से वो गाउं शिरली के नाम से जाना जाने लगा देवी की पूजा करने वाले पुजारी का नाम नंजप्पा है जैसे शिरली गाउं के लोग देवी जी की पूजा करते हैं वैसे ही मुख्या की भी इज़त करते हैं मुख्या की आठ साल की लड़की है जो दिमाग से कमजोर है उस गाउं में देवी की वज़ा से कोई चोरी और लूट मान नहीं कर सकता है काउं और गाउं के अगल बगल में कोई भी गलती हुई तो कोई भी पुलिस्टेशन नहीं जाता है अगर किसी ने भी गलती की तो बली खंबे में खड़ा करके कपूर जला के देवी से विंती करते हैं मैं एक दिन का उपास तुम्हारे लिए अरपड करता हूं अगर इसकी गलती सही है तो यह जलता हुआ कपूर भुज जाए अगर यह कपूर पूरा जल गया तो इसने कोई भी गलती नहीं किये यह आप सब लोगों के सामने साबित हो जाएगा अगर कपूर पूरा जल गया तो समझो उसने कोई गलती नहीं किये और उससे छोड़ दे गये और अगर कपूर आधे में बुझ गया तो खतनाक सजा देते हैं मौत की सजा यहां पर किसी भी गलती की सजा माफ नहीं किया जाता है अब हमारा शिकार शिर्ली गाव में देवी की पूजा करने वाला नंजप्पा है भाग गया बिटिया अगर बिल्ली को दूद दे दिया हो तो जाओ और जाकर सो जाओ लो पी लो हाँ दूसरी बिल्ली हाँ आजो मेरे पास हाई वाग्या वाग्या क्या है मालकीन भाग्या कहा है अभी तो अंदर गई है वो तो अंदर नहीं आई आ ठानि न स्था अंदर अंदर भाग्या है क्या लग क्या नहीं परटलिका जबी तो यहको है मेरे तो यहीं क्यांकर दीह को आधेखता हूं भाग्या पिटिए तूं कहा हो भाग्या बीति यहां आई थी क्या यहां नहीं आई खाग्या बेटी खाग्या बेटी अरे तुम दरो बत तुम्हें को लेकिया ज़ती आजाओ भागी बिटिया यहां है आजाओ सब जल्दी आजाओ क्या हूँ यह पुझारी हमारी भागी बिटिया को रस्ती से बाद रहा था है कि अपनी आखो से देखा पर नहीं पूझा करता हूं नहीं जोड़ी सी बच्ची को हाथ कैसे लगा सकता हूं मैं नीच हूं क्या तुम चुप तुम क्या कर रहे थे मैंने अपी आखों से देगा आप फिकर मत कीजिए हम इसकी बात पर भरोसा नहीं करते हम आपको जानते हैं पुझारिशी ऐसा नहीं कर सकते यह हमारे भगवान जैसे है अपने बगवास बंद करो माधवी आखिर में जूट क्यों बोलेगा यह क्या कहन सब्सक्राइब नजा तुम रात में आपके पास आई कैसे हमें यह जानना है है पुझारि को बताना होगा किया कैसे आई यहान मुझे पर शक करने का मतला तुम लोग जानते हो देवी माता पर शक करना पूजारे जी इसका फैसला हम सुभा करेंगे लगकी को लेकर चलो जो मुझे इल्जाम लगाया है तो उसे साफ से मैं देवी माता की पूजा कैसे कर सकता हूँ अगर मैंने कोई गलती की है तो उसकी सजा मुझे देवी माता देंगी पूजा शुरू करो है देवी मैं आपकी आग्या से आपके चरणों में प्रार्थ ना करता हूँ सत्य की जीतो और न्याय का नाश हम जब पाने इस लड़की के साथ अगर सच में गलत किया है तो मा इसका भी इसी वक्त न्याय करिये जलाओ कपूर इतने सालों से मैंने तेरी सच्चे मन से पूजा की और बदले में मुझे क्या मिला तुम्हारे द्वारा दिया गया दोखा तुम जूटी हो तुम्हारी महीमा भी जूटी है ए तुम माता की महीमा को जूट बोल रहा है बेइमान का ही का अब तो तुझे बगवान समझते ते तू तो शैतान निकला मरेगा सब इसे पत्थर से मार गे मार डालो रुक जाओ रुक जाओ मैने का बस करो इस पापी को देवी जी के सामने ही जला के राख कर दो कर दो तूत है वेदा कनक मुझे माफ करतो वेदा अगर तुझे घर में मारेंगे तो वो खतल कहलाएगा लेकिन जिन गाओवालों ने तुम्हे भगवान समझा उनके सामने पहले तुम्हारा रास खोलूँगा उसके बाद इस देवी के सामने तेरी पली चड़ाऊँगा फिर ये खतल नहीं कहलाएगा संगहा पर में बाद आएग पर तो अब टो हों कि अधिए पर होग करें के नहीं है ये तो यहां की एक प्रथा है गलत करने वालों के लिए ये एक सजा है हम तो ये भी नहीं जानते कि वो दोनों आये कहां से थे दो लोग थे? दो लोग देवी के सामने उन्होंने इसकी बली चड़ा दी अब लोग उन्हें रुका नहीं? हमारे इंमत नहीं हुए उसकी आखों का तेश देखकर लगा बाता हमारे सामने ही है और इसे मारने का आदेश माता नहीं दिया और ये सब कुछ देवी की मर्जी से ही हुआ है प्रमा मेडम इन्हें ऐसा ही छोड़ देंगे तो पता नहीं ये कितने लोगों को मारेंगे इसमें कोई संदेदी अभी तो कई शिकार होने हैं प्रमा मेरे सुर्फ थे की आदेश्वर रस्त सुर्फ प्रमा मेरे घर अफ इन्हें अदेश्वर के अजे झाल झाल चल आजा सुकन्या आखिर यह नई लड़की कौन है मैंने तो इसे पहले कभी नहीं देखा अरे ये तो जगा जगा उनने वाली तितली है एक जगा ठैर कर जिन्दीगी बसर करना इसके बसका नहीं क्या दोगी क्या क्या दादा देखके यह अपनी चाद को पूरी करोगे क्या शक्र सुंगने से स्वात का पता नहीं चलता चलोगी क्या शम्शान जाना है क्या दादा दादा कौन है अच्छा बोलो छोग्रे तू अपनी कीमत बता पचास रुपईयां पचास रुपई तो बहुत होते हैं पर मुझे नहीं खरीद सकते नहीं चाहिए आ तो जाओ ना जाके काय काही दूद निकालते रहों यह तो वागए कमाल की है इसके लिए इतने तो चलेंगे चला मैं पचास रुपई देता हूं सो रुपईया दो सो रुपई है मुझे कोई 20 रुपई भी नहीं देता और यह सो रुपई मांग रही है अरे सो रुपई तो बहुत साधा हो जाते हैं तो रोका किसने है जाओ ना पहले तो पचास ही मांगे थे हां मेरा बदर मेरी मर्जी यह गलत बात है सही कहां इसे लिए तो मैं सड़क पे हूँ अगर मैं इतनी अच्छी होती तो शादी करके घर बसा ली होती अरे जान अरे बुठे चल निकल तुझा मेरे पचास रुपई बाज़े चल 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 जैसा तो ने मांगा सव रुपई मैं देता हूँ चलोगी क्या नहीं चलूँगी मुझे पहले से पता था हम तुझे पचास रुपई और देंगे हमारे साथ चलेगी मैं नहीं चलूँगी अरे ऐसा क्यों शाहिक कुछ भी हो जाए मैं दो मर्दों के साथ एक साथ नहीं सो जा रहे तरह मेरी बात सुना जा रहे लिकल चल रहे तू क्या खड़े खड़े देख रहे वहां चल बाप को बोलना मैंने याद किया मेरा बाप भी यहाँ आता था कि ना चुद्र जुद्र नीदीन चला कि कि ना चुआ टाओओक प्लूज मूँHa Deutsch- के लिगना विग हा को बाप बाप 7 क्याओव जग मेरा स्था कि च्रॉल प्जल जुर सबस्टाए्ट पुचले जनो तुमनिकलो कि पुब्लिक प्रोसेक्यूटर गिर्जा के लाग कोशिश करने के बावजूद भी वीरा का दोश नहीं थाबिद कर पाए क्यूंकि लॉयर गुनेशेकर जीनियस था सच को जूट साबित करने में गुनेशेकर ने ये साबित कर दिया कि वेदा ने पुश्पा के लिए उसे फसाया है वकील ने ये भी कहा कि आपसे रंजिश की वज़े से वेदा ने बीरा को शादी के दिन फसाया इस दलील को मतिने रखते हुए बीरा को बाईज़त बरी किया निया इसमें इंस्पेक्टर का भी हाथ है वेदा एफ़ायर लेखते वक्त उसका कुछ भी ध्यान नहीं दिया इसलिए वह आसानी से चुछ है अब तो तो खुश है नहीं कि मेरी बात अभी हम लोग कोट में हैं अरे पुश्पा तुम्हें गज्रा बहुत पसंद है क्या तो अपने पती को बोल दो वो लाकर तुम्हारे जुडे में लगा देगा मैं नहीं आओंगी मैं तेरा मामा हो सिर्फ रिष्टा होने से कोई फैदा नहीं जिम्मेदारी होना भी जरूरी है और इस जिम्मेदारी का तुम्हें जान से भी जादा खयाल रखूंगा लेकिन वादा निभाया क्या अब चल तु मेरे साथ मंदिर में शादी करेंगे एक लड़की जीवन में सिर्फ एक ही बार दुलहन बनती है और जब एक बार शादी हो गए तो उसका जीना या मरना उसके पति के घर ही होता है और कान खोल क सुन लो अब मैं अपने पती का घर छोड़कर नहीं आऊंगी और अपने पती की बिज़िती भी नहीं होने दूंगी एक बात जान ले हमेशाद दुख ही रहेगी तु समझे ना तुम और कितना श्राप दोगे पश्पा तुम दूबारा यहां मत आना मेरा पती खतरनाक है संकरी बिरिदो कि इस वक्त कहां चली गई है कि मेरे साथ नहीं रहना है कहीं यह सोचकर माइके तो नहीं चली गई अब बला मैं उसे कैसे डोनड़ों एक कौन है उस जगह पर मेरे खेत में आग क्यों जला रहे हो आप फेरुक आता हूं मैं मुल्बी पक रही है साथ में दार हो पुष्पा चूरी क्या क्या आज आज बेरा प्यारा पत्री, तुट सोना जेशा आजा क्या पुष्पा तुम बेना बधाय ही यहां चलिया एए इतरा बढ़ यहां प्येंगा क्या मैंने प्योंगा किaxis मेरा पाघल हो क्या मैं तुम्हारा पती हूँ पुष्पाय तुम कीओ मेरी कभी से अपने में ब्लों हैमेरी शाधी तो बचपन में पीर के-षब करती गे थी ये बात ही किसलिए कर रही हो पुष्पाय कि प्योंगा पुश्पा मैंने तुझे इतना डाटा सब कुछ बूला लेंगे तुमने मुझे क्यों कुछ नहीं बूला मैंने तुम्हें भूत नहीं बचके डराया और कोई देश भी डराया लेंगे फिर भी तुमने कुछ नहीं बूला तुम्हें मुझे खीश के थापड भी मारना चाहिए लेकि तुम्हें नहीं मारा मुझे यह गलत है पुष्पा औरत को ऐसे मारा नहीं जाता है वो कोई मर्दान की थोड़ी ना है अरे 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 शांत रहो तुम कितने अच्छे जान हो तुम अपने दिल पर हाथ रखके बोलो कि तुमें कभी मुझे पर गुज़ा नहीं आया नहीं पुष्पा तुम साच में खारा सोना हो मैं ही खुराब हूँ छोड़ो ना ये सब पुष्पा यह इदर आओ मैं करते हो और अच्छे दिल्वाले हैं अन्यसी हो तुम क्यों मेरा खयार रखते हों क्यों मुझसे प्यार कर दो तुम क्यों अनि जान मुझसे जड़कते हो तुम क्यों मु trophus violent क। पुश्पा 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 कर तो पी तो यह खुस्ते में रहती लेकिन पी के बड़ा प्यार करती है पाता नहीं उपर वाला क्या कर रहा है हां क्या हुआ पुश्पा क्या हुआ बुला रही हो अरे रे लगता है अब इसका दिमाग ठीक से काम करने लगा किसी को बुलाता हूँ है संकरी छोड़ो जो होगा देखा जाए हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है अगर है है तो यह कि क्या लगता हम चूर्ट था हो जाओ है हुआ है ज़ान के डर की वज़े से मज़ूरों को छोड़ दिया है नारी चुपनी की धुमत कैसे होई भाई वर अंगल में आग की तराया और उसने संचला दिया उसकी एक दार से हमारे सारे आग में भागने लगे पाता है ना गिरी के आदमी कैसे होने चाहिए तों किसी मामूली पुखता है और सब अपने सर छुका लेते हैं तुम उन्हें क्या गूर रहा हो हां क्या हुआ ददकती जंगल की आग कौन है वो यह लोग हमसे बज़कर भाग गए थे हमारे आपनी बहुत ही तकलीफ उठाकर इन लोगों को ढोड़कर लाए हैं मैंने इनको तुम्हारे हवाले किया अब तुम मुझे पैसे दो यह ले हमारे लिए और लोग लाते रहें अंदर चलो यह गाड़ी सीधे बड़े साहब के पास जाएगी अब तुम्हारे पास सिर्फ एक मौका है याद रखना कोई गल्ती नहीं होनी चाहिए कौन है वो सर्व शक्तिमान शियो शंकर सुनो कौन है यह लोग इसके बैठ जाओ अरे ओ बड़े भाई इसको दियान से देखो इसको तो कोई जहरीला साप भी काटेगा न तो वो खुद मर जाएगा आप दोनों कुछ भी नहीं है इसके सामने चुप-चाप बैठिये सुनाई नहीं दिया बहना तुम्हें बैठने के लिए बोला है उसने नारियल काटने के लिए नहीं जाली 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 चलिग चलिग चलिग, ये रार चानी, ये चलिग, ये रार का जिए अगे लगाब अगे लिएBar हुआ हुआ के लिपासप्स प्राब कर दोन हुआ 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 कर दो है वोर्या कर दोन आररिरू, उररिरू, आररिरू ननी परि लाडू ले, .. ननी परि लाडू ले.. क्या क्रन्याय थो, C्या क्रन्याय neuen milligramots gallinum हुश हुश कि वेदा कनद मुझे माप कर दे वेदा कि और बनसे कि लिए थे वेदा रहेँ आ कर दिमम ενा रख राहुख मुझे वेदेटोनपयने कि वा रात हमे शिय। प्र Kathyamas के येदा रखेदोर ऑख्र चुछे इंवेद हमेरी वार्ख बानीं कि वेदा वेदाए मुण है विए नदे writers dit अल्येस कि दाधी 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 आप रूक यू गई उसके बाद क्या हुआ दाधी को दाधी दाधी आप कहाने नहीं सुनाएंगी उसके माद क्या हुआ बताईए तो सही God के पत्थ कहानी ना डादी थी माषर वेदा, मेरी बात को मानो, तुम यहां से बाहर जाओ, वो लोग कहींगी होंगे, मैं उन्हें धोन लोगा, पहले मेरी बेटी कनक को बाहर आने दो, बागी उसके बाद देखेंगे, क्या पढ़ रहे हो नीला, कुछ नहीं दादी, मुझे दो किताब, लाओ, मैं पढ़ती हूँ, ठीक है, क्या हुआ था, मैंने बाप बेटी को प्यार और उसने बाट के देखा, उनको गुस्से में लड़ते देखा, लेकिन मैंने आज तक बाप बेटी को लड़ते हुए नहीं देखा, जो भी उसके सामने लड़ने के लिए खड़ा हुआ, उसको एक के बाद एक काटता गया, उनकी आँखों में प्रतिशूत का च्वाला था, वो मैं जीते जी भूल नहीं पौँगी, कौन है मैंने, मरने से पहले गिरी साहब ने कहा था, मुझे माफ कर दो वेदा, आप अरिश्टा बन कर आए, हमें बहुत मदद मिली, ये लीजिए, जोरत नहीं है, भगवान आपका भला करे, रतना, परी, परी? परी? पुश्पा चलो चलते हैं जाली मैं चलते हूं देखो बेटा अगर सूरज धलने से पहले हम लोग घर नहीं पहुंचे तो वेदा वहां हंगामा कर देगा रहे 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 क्यों चिला रही हो यहीं तो है वो पुश्पा यहान था आगए अब तू यहीं रहे हम दोनों जिन्दगी की नई शुवात करेंगे जब आंसमाल के बात कर दूसरे की पतनी के साथ ऐसी बात करता है शरम नहीं आती वीरा शादी शुदा लड़की से वो इस तरह बात करता है यह पुश्पा तू उसके साथ मज अब बुरी में जिदकी जी रहे हैं मुझे सब कुछ पता है मैं अपने पसंदे की जी रही हूं मैं अपनी बती से बहुत प्यार करती हूं उसको अपने दिल में रखके उसके पूजा करती हूं मेरे और मेरे पती की प्यार की निशानी मेरे पेट में पल रहा है कि यह यह पुश्पा के बारे में सपन में भी बस सोचना यहां से अरे संकरी वहां मेरी पत्नी दर्द से तड़प रहिया और तू यहां पर है जाकर देख उसे अरे मैं नहीं देख सकती देखूंगी तो मैं खुद मर जाओंगी मैं जीना चाहती हूँ अरे तो हमेशा उसे डाट भी क्यों है मैं किसी के प्रसाब पीड़ा को देख नहीं सकती मेरा सर चक्राने लगता है सास पूलने लग जाती है ऐसा लगता है कि मैं मर जाओंगी लेकिन मैं और जीना चाहती हूँ इसलिए तो मैंने शादी नहीं की क्योंकि ये प्रसाब पीड़ा मैं सह नहीं पाती हूँ ने यह पे टूप Him Wirking बात और म्दार किसी से कहने नहीं तो लोग मजाए पुड़ाइंगे और मैं है मैं जीना चाहते बहुत जीना चाहते निचटेशए संकरी लड़का है या लड़की है लड़की वहाइस बच्पन सwoven मैंने ते है यह मुझे तैसे मुझे तू तो अपनी बाते उसे बद्धारी आप करां है संकरी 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 उठना संकरी संकरी तू कहते थी ना मुझे लंबी जिंदी की जीनी है तू मुझे लंबी जिंदी की जीनी है फिर भी तूने मुझे छोड़ दिया यह गलत है तू मुझे ऐसे छोड़ के नहीं जा सकती है उठ्जा संकरी उठ्जा संकरी वेटी पेदा हुए वेदा कर दो मुझे लंबी जा सकती है उसकी पत्नी हमेशा गुसे में रहती है और उसकी एक आठ साल की बेटी भी है जिसका नाम पूर्वी है चार साल पहले उसको कमर के नीचे लकवा मार गया जिसके कारण उसके दोनों पैर काम नहीं करते और वह अपाहीच हो गया कि वेदा तुम उस कालिये को मत छोड़ना करती से चलो ना वह बहुत खुश होंगे तुम्हें देखकर अरे यहां पर हो क्या मुझे तो लगा था कि तुम्हारे जो रिष्टदार है ना तुम्हारी संपती हड़पने का इंतजार कर रहे हैं मुझे तो आज पता चला कि तुम्हारे परिवार में अच्छे लोग भी है योची हाली में तुम्हारे पूरवजों का पाच एकर जमीन है सुना है वो जमीन बिखने वाली है बस शुकरवार क जाकर वहां हमें इजाज़त देनी है और हमें पैसे भी मिल जाएंगे तुछ से किसने कहा वो आधरन्या इंसान वहारी है आपके लिष्टदार के लिष्टदार के आज के दुनिया में आप जैसे कहां मिलते हैं आजकल तो लोग ऐसे हो गया है कि इसकी समपत्ती हडपनियाई वही सोचते रहते हैं और एक आप लोग हमें ढूनते यहां अरे पत्थर जब कोई अच्छा करने के लिए निकलता है तो उसे इस तरह टोका नहीं करते हो सकता है कि यह भागेशाली पत्थर हो शायद इसी की वज़े से यह लोग यहां पर पहुंच पाए हो चलो अब इसे बैक अंदर रख दो हां आप दोनों रात को यहीं रुख जाएए सुबह होते ही आप लोग निकल जाएएगा हाँ ठीक है हाँ हाँ भार्थी यह लोग कहा गए अरे सुबह होते ही वो दोनों यहां से निकलती है ही नाकुछ के लोग कहीं नहीं जाएगे वुर्वी वुर्वी मैंने उसे कहीं भी नहीं देखा पूर्वी तो कहीं नहीं देख रही है ए भगवान यह सब होगा, यह मुझे पहले से ही बता था, पहले से ही मुझे बता था, यह सब, यह सब, यह सब, वो लोग किसी को भी नहीं चोड़ेंगे, हमें और हमारी बैटी को भी मार डालेंगे, क्यो मार डालेंगे, क्यो मार डालेंगे हमें, क्या थिया है, उमने बता हूँ, क्या उनके साथ हमने बताओं क्या गलती किये हमने हां तुम लोग ने कोई गल्दी नहीं किये गल्दी तो मैंने किये तुम पिताजी यहां देखिये मैं हम रोज लाई हूं कियु रोघह हूं मा पिताजी आप क्यो रोरे कमर में दर्थ हो रहे हैं कि मुझे बहुत पसंद और जानते हैं यह चाचा जी भी बहुत अच्छ है पिताजी दीदी से मैं बोल रहे थी कि अभी तक पिता जी ने मुझे अपने पीट पर नहीं गुमाया तो उन्हों ने ये सुनकर अपने पीट पर बिठालिया और खेट से घर तक ले आई और मुझे भाहत मजाया एजी आपने सुना हमारी बेटी उन्हें चाजा कह रही है पिटांजी पिटांजी यहां पिटांजी आकीताजे आप्लें अ कियो कर रहे हैं पिताजी, पिताजी, क्या हिए दर्वासा कोले no? बॉलो न माँ पिताजी दर्वासा कोले network कर दो, करेंगे हैं! बुली से अर्दा कर लो भी ये जो को फिसे पिसे अर्द रादो भी कहा है प्यूप से फिसे लूज़ा है हुआ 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 पत्थर मेडम यह वई है बाप बेटी वहाँ पेटी महमान बनकर आये थे उन्होंने किसी जायदाद में उसे हिस्सा देने की बात कही थी और हमारे कालिया को अपने आप आग लगाने के लिए तैयार कर लिया और जाने के पहले उस लड़की ने हमारे कालिया के सीने पर पत्थर रखा था मैडम पत्थर रखा था आखिर में तुम आ ही गए लाओ अंदर तुम अपना ठीक से खयाल रखना चैलो रे रहत है मैंने मना किया था कि आज किसी को ना भेजे फिर भी भेज दिया मेरा मन नहीं है किसी और के पास चले जाओ मैं तुम से बात कर रही हूँ निकलो यहां से तुम्हें समझ नहीं आ रहा है क्या पनावतिया आदमी है रे जैसे पह रखा लाइट भी चली गए इस कंजर और अउरत ने मुंबती भी कहां रखी है पता नहीं पंदर कभी अपने जिंदगी में घुलाटी मा आख रहा है करना नहीं छोड़ता है वेदा ने उसे जिस केस में पकड़ा था छूटते ही बीरा फिर अपने रंग दिखाने लगा कुछ लोग मेले में गए थे और इसने चार घर लूट लिये गावाले कोड गए थे और हमसे साथ चलने के लिए कह रहे थे अगर हम गावाही देने चले जाते तो इसे फिर सजा हो जाती अब क्या बोलें अरे यह सब सिर्फ हमारी कलपना है जब तक लोगों की आत्मा पैसों से बिक रही है तब तक बीरा जैसे चोरों को सजा नहीं मिलेगी उपर वाले का नियाए सबसे बड़ा होता है यह दुनिया निया और धर्म से ही चल रही है सुनो तुम्हारा कहना सही है लेकिन हम खत्रा क्यों बोलने अगर पडोस के घर में आग लगी और तुम सोचोगी कि हमें क्या तो जल्दी ही तुम्हारा घर भी आग पकड़ लेग काम धाम छोड़के कुट्टे की दुम सीधी करना चाहते हो वीरा तो वह जलते वे घर से चावल पकाता है तुम उससे क्यों दुश्मनी लेना चाहते हो अपनी मां को अच्छे-च्छे गजरे की बात करनी चाहिए वो सब छोड़कर यह उस वीरा की बेजज़ती करने में पोड़के लगी है उसकी उकात मैं अच्छी तरह से जानती हूं उसका और मेरा रिष्टा कपका खतम हो चुका है तुम्हीं उससे रिष्टा बना करना का चाहते हो किसी कैसी बात करती हूं अच्छा छूड़ो नाराज मतों कल ही मैं वाकिल से इस मामले की बात करता हूँ उसके बाद इस तरह की सारी बात बंद हो जाएगी ठीक है तुमसे बात करके मेरा दिमाग खराब हो गया उसके मेरी क्या गलती है अच्छा आप कनक को लेके अंदर आए थे तो आप उन्हें डराने के लिए अपने साथ खुईडा लेकर आई थी क्या पोले दो ने मुझे भी रही हम उसके समस्य यह का its क्या एंगर को वारिस ने अपनी जिम्मेदारी नहीं निभाई Your Honor वीरा को अभीता करें, इस क्यों नहीं किया? Your Honor, वीरा तड़ी पार हो गया. संबन देने के लिए हावलदार उसके घर गया था, लेकिन वीरा घर पर नहीं मिला. ये जूट बोल रहा है. सुनिए, आपको जो कुछ बे कहना है, कट घरे में आकर गई है. ठीक है मेंडम, नमस्ते. आपका नाम? वेदा. ओ, बोली. वो वीरा, गाव में नए दूले की तरह गोमते रहता है. ये आदमी उसे पकड़ नहीं पाया, तो जूट बोल रहा है. ये सब उस वीरा के दिए रिश्वत का कमाल है. अब्जेक्शन, Your Honor. गवाना होने से ये अपनी मन मानी कर रहे हैं. ओ, बाई, ऐसे लोगों को ना हम चीची करके भगाते हैं. ओडर, ओडर, ओडर. वेदा, आप से मुद्दे की बात कीजिए. माफी चाहूँगा. अगर वीरा को पकड़ के लाया, तो आप उसे सजा देंगी? बिल्कुल दूमी, कानून की रक्षा से पुलिस की ही ड्यूटी नहीं है, बलकि हम सभी को इसमें योगदान करना चाहिए. दोनों हातों से ताली बचती है. ठीक है मैडम. कहां जाओगे? ठाली पीटने, एक मिनुट रुको, बीरा को लेके आतों, यहीं रुकना. यह कोई गाओं की पंचायत नहीं, कोट है, दिये हुए वक्त में गवा को लाना होगा. ठीक है, ठीक है, थोड़ा सा सबर रखो, ज्यादा टेंशन लोगे, तो प्रेशर बढ़ जाएगा, इनका ध्यान रखिएगा. ए, होट, होट. ए, हो, वकील. यह सब क्या है? यहीं वेदा है, जो बोल दिया, सोब करेगा. आप लोगों ने कोट को क्या समझ रखा है, कोट में हतियार लाना जुर्म है, क्या यह इने नहीं पता? यह रॉनर्ड, लेकिन आपने इने क्यों मारा? मैडम, मैडम, यह लोगों ने मुझे इतना पीटा, बहुत दर दो रहा है, मुझे बचा, हलो मैडम. कोट यह ओडर देती है, कि बीरा का सरकारी अस्पताल में इलाज कराया जाए, जिससे वो जल्दी से ठीक हो सके. और वेदा को अपने अमानविय वैवार के लिए पचास रुपय जुर्माना भरना पड़े. इसके साथ ही कोट वेदा को तीन दिन जेल की सजा सुनाती है. चलो, चलिए. अवल्दार, मेरा पती कहा है? दर्वाजे पर खड़े रहे के चिलाना बंद करो और अंदर आओ. जब भगवानी साथ ना दे तो कानून क्या कर लेगा? मैंने तुम्हें कितनी बार समझा लेकर तुम सुधरोगे नहीं. गाव में तुम्हें एक हो, जो सुधारने चले हो. वो तो ठीक है, मुझसे मिलने आई हो या लड़ने आई हो. आ, मच्ची की खुश्बू तो बहुत ही अच्छी है, देखे जाना. तुम बात को बदलो मत, तुमने कभी सोचा कि घर में एक छोटी बच्ची है, उसका क्या होगा? देखा तुमने बेटी, तुम्हारी मा मुझपे चिला रही है, इसका रिष्टेदार तो बाहर आ गया ना, अब मेरा क्या होगा? अब और प्रवचन मत दो समझ के, तुम्हारे पिता की यही जगा है यही रहने दो, चलो तुम मेरे साथ. अरे माचली तो दो, क्या वेदा भाई, तुम्हारी बीवी तो बिना आग लगाये चल रही है. अरे वो बहुत प्यार करती है मुझसे. हा, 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 वो तो मैं देखी रहा हूँ. तु नहीं समझेगा, मैं मेले से साडी लाया था, जब मैं लेकर आया तो उसने कहा कि यह पसंद नहीं और उठा कर फेग दिया था, लेकिन आज के दिन वही साडी पहन कर आई, अब पता चला. ऐसा क्या? पिटा जी, अरे मेरी प्यारी बेटी, मैंने बटरफलाई पकड़ना से एक लिया जानते हैं आप, बढ़िया तुम बहुत ही समझदार बच्ची हो, वापस क्यों आई, पिटा जी, पिटा जी कर रही हो, तुम्हें यह समझाने वाला कोई नहीं है, इसलिए तुम कुछ ज मैं तुमसे सिर्फ मिलने आई हूँ, यह मस समझना कि तुमसे प्यार करती, देखा मेरी बच्ची, तुम्हारी मा इस साड़ी में एकदम बटरफलाई लग रही है, बाते तो तुम खुब बना लेते हो, चलो बेटी हम चलते हैं, पिटा जी जल्दी बाफिस आना, वो आए यह बाई, तुम्हारी बीवी तुम्हारे लिए खाना बना के लाई, लेकिन तुम्हें दिये भी नहीं चली गई, अरे रुको, मैं उसको जानता हूँ, यह लो, मेरी पीताजी के कपड़े हैं यह, ठीक है, सुनिये साब, अगर आपने एक भी निवाला खाया ना, तो आप उनके लिए पाने रख दीजेगा, जरूरत पड़ी तो मैं खुद उसे पानी पिला दूँगा, अब तुम जाओ ना, यह भगमान, और आप एक भी निवाला मत खाना, तुम तो मेरे पेट में दब करके ही छोड़ोगी, हां, मुझ जाधा ही प्यार करती है, मेरे पती का ख यह एक जगे नहीं रुखती है, अगर आप इसे लेके गयना, तो यह आप लोगों को बहुत तंग करेगी, आप लोग जाओ, अच्छा ठीक अपुश्पा, तो अपने ख्याल रखना, अब तुम कहां जा रही हूं, ने बटर फ्लाई पकड़ने जा रही हूं, तुमारे प यह हालत किसने की तुम्हारी, तुम्हें कुछ गलत किया था क्या, मुझे किसी ने मारा नहीं है, मैं गिर गया था क्समारीप अपना, पर रहा है, मैं नहीं है, मैं यह चुप रहे तो ही सही है कि दॉक्टर इसे क्या हुआ कि पेट में चाकु मारा गया दो बार आप य खतरे से बाहर है कुस नहीं मैड़म अपनी गराग के साथ जागड़ा किया होगा थोड़ा जादा पैसा मांगा होगा नोंका जागड़ा हूआ होगा और वो अगर उजाड़ा है वो इसको दुआ देती होगी क्या उनकी बद्दुआ तो लगेंगी ना क्या हुआ था किसने किया ये डरो मत ये सिर्फ कल के हमले की बात नहीं है मैंडम ये सब कुछ शुरू हुआ था आठ साल पहले क्या है जिए आओ वेदा मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा था देखो डरले देखो महमान आ गए आ गया हमारा महमान ए देख क्या रहा है पानी डाल अब इस लाश को यहां से उठाकर ले जा अगर तुने पिछली बार की तरह इस लाश को फेक दिया तो यह कुत्तों का खाना हो जाएगा लेके जा इसे अगरे सुन केमपा लकडिया उठाकर लेकर आ मेरे पास देखो हमारे दो महमान आये हैं इसे देखकर डर रहा है यह मुझसे जबान लडा रहा था मैंने एक बार मारा उसे और वो मर गया तों चिंदा मत करो तुम लोगों को ऐसे नहीं मारूंगी कुछ अलग सोचा है कि तुम दोनों इन्हें डूणते व्यों आयों यहां आखिर मेरे पती ने ऐसी क्या गलती कर दी है मैं मानती हूँ एक जमाने में चोटी मोटी चौरिया और लूट पाट करता था वैसे मेरे घर में भी चोरी करने आया था पर मेरे दिल को चुराकर मन्से शादी गर ली खै छोड़ो इन पुरानी बातों को अभी कि इसने सब को छोड़ दिया है और हम इस राज महल में राजा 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 रानी की तरह जी रहे हैं सुनो वेदा तुम्हारी कहानी क्या है बताओ अभी और कितने मुर्दों का धेर लगाओगे अभी हम बिल्कुल खाली बैठे हैं तुम अपने दुखी कहानी सुनाओ मैं तुम्हारी कहानी सुनकर जोर-जोर से रोऊंगी वैसे मेरे पती की गलती क्या है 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 मैं अपना कम दंदा शोड़ के या मस्ती के लिए आया हूं पर तु यहां दारी और चिगन के लिए रहे तू कहीं पागल तो नहीं होगे आ वीरा आज मैं मेरे दुश्मन वेदा को मेरे बदले जेल में बहज दिया इसे लिए यहां खुश्यां मना रहा है समझे तुम लोग तुम लोग सबर रखो आता ही होगा वीरा तुम ने उस बेवकूप को क्यों बेजा लड़की को लाने के लिए है वह कोई बेवकूप नहीं है समझाना है सुन या रहा है है वीरा मैं ऐसी वैसी चीज नहीं लाया कमाल की चीज लाया हूं आओ जाने मन बाहर आओ करने वाली तुझे बहुत चर्वी चड़ी है चुप चैप इधर आजाने तो हम लोग जबरदस्ती करेंगे भाकवास मत कर इधरा ताले कमीने कहीं के मैं बली का बक्रा हूं जो जबरदस्ती काटोगे अगर वाके ही तुम लोग मर्द हो और मा के छाती का दूद पिया है तो मुझे आके चूकर दिखाओ उसी जबॉन के अगगे है नहीं हुट पित तंग तंग है ? उपकान के और बोड़ के पींडे़ झाले आखिज आमके अवें अटान से还शनाओ पुझे वारेगी? पुझे वारेगी? पुझे वारेगी? देवी की पुझा करते वब्त अपनी रक्षा के लिए भीद पांगते हो और और औरत को अपने पैर की धूल समझते हो बोलता क्यों नहीं है? और अउरत को उसके मर्दी के बिना चुआँगे? तुमारी मर्दानगी पे धिकार है, समझा? मैं तुझे छोड़ूगा नहीं, याद रखना मैं तुझे देख लूगा देख लूगा, तुम याद रखने किस पे हाथ उठाया है मैं तुझे छोड़ूगा नहीं, तुझे साड़क चाप औरत तुमने मुझे पे हाथ उठाया तुझे पता नहीं कि तुने क्या किया, तुझे भुगतना पड़ेगा मुझे चाहिए वीरा, किसी भी हाल में, मुझे एक लड़की चाहिए, चाहे जोभी कीमत देरी बड़े तुझ जहाँ भी रहती है, तुझे ढूट कर वही मारूगा, वही मारूगा याद रखना तुझे वीरा है, अरे भाई ये तो बच्ची है रहे, ये वो जानते हैं बच्ची है पर हम नहीं जानते हैं बेटी च्या हूँ अवेदा भाई? मुझे लगा मेरी बेटी बुला रही है तुम अपनी बेटी से इतना प्यार जो करते हो, तुमें तो हमेशा उसकी याद आती ही रहती है पता नहीं क्यों, मेरा मन घबरा रहा है वैसो भी तुम सुबह शूटने ही वाले हो, अब तुम आराम से सो जाओ छोड़तो मुझे, छोड़तो मुझे पिता जी छोड़तो मुझे पिता जी पिता जी भावी भावी, भावी तुम कहा हो भावी बाहर आओ भावी कौन है भावी क्या हो गया भावी देखोने भावी कनक क्या हो गया है इक्छा हुआ भोलो क्या हुआ भावी उन चारों ने बरबात कर दिया भावी ये देखो भावी भावी ने ने ये तम क्या केरे उन्चो तुम कहा चरेगे दे उटो उटो बेटी बेटी कौन थे उलोपा बोलो जो भी दे मैं उनको जिन्न नहीं चोड़ूगी दुपर सेबर उन्का नाम बता दे उट पेटा दुपर सँनका नाम बता मैं तेरे साथ हूँ मैं मैं उनको छोड़ूगी नहीं तुझुल मेरे साथ इस बावी, मत जाओ, बावी तुम लोग हवस के पुझा रही हो एक बोली भाली लड़की के जित्गी बर्बाद कर दी तुमने पुझपा, यह तेरी बेटी है क्या, वहारे वहा, इससे टाइम कहते है उस दिन तुमने मेरी बहुत बेज़िती की थी ना अभी तुमारी बेटी की इज़त लूटे, अब तेरी लूटेंगे, आजा ए, हराम के पिलों, तुम लोगों के अंदर से तुम्हारी मा का दूद उगलवाऊंगी और बोटी-बोटी करके तुद्दों को खिलाऊंगी आजा आजा, आजा नहीं, नहीं पुष्पा, पुष्पा मुझे बज़ार, मुझे छोड़ दे, छोड़ दे पुष्पा पुष्पा कर आपके जाराए हां? रुक मेरे पुश्पा चोड़ दे मुझे चोड़ दे तुम जैसे पापियों को अगर छोड़ दिया तो बहुत से लड़कियों की जिन्दगी बरबाद हो जाएगी और बेली जैसी माह का दिल तड़ पेगा तुम लोगों को जिन्दा रहने का कोई हक नहीं तुम लोगों की सांसे मैं अपनी बेटी को नहलाओं गिरे उजाओ अभाणा नहीं पाफिए लोगों के तुम तुम सानसे पेड़कियों से लिए को पाफिए दोग्यों का दिया इसको अज़नी नहीं तुमान यह ऐखियो ऑफिए ऑग्मान, ऑग्मान यह क्या कर दिया। इसको बहार दिया। अगर किसी को पता चल गया तो हमारा क्या होगा यार यार यह बच्ची अभी तक मरी नहीं जिन्दा है कि पुषपा यह पुषपा यह चुब रहे हैं कि किसी को पता नहीं चलना चाहिए किसे हमने मारा है कि एविला यकीन नहीं होता तुने अपने ही भांजी का कतल कर दिया साब जी आप मुझे बचा लो साब जी देखो मना मत करना साब जी साब जी एक और गलती हो गए हम लोगों से हम तुम्हें पैसे भी ज्यादा देखिया कि बहुत बड़ी कल्दी कर्दी है तुम लोगोंने पैसे भी ज्यादा देंके नहां ऐसा क्या तो जल्दी ही ये केस खत्म करता हूं बड़ी नहां देख़ाओ widgets? वार लार रार लार भूट जो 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 प। है हर रो हर रे रो हर रे रो एह। दया मेरी बेटी कहा है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि यह और यह कोई प्री प्लैन मडर नहीं है यह अजानक हुआ एक वाक्या है जिसे सब ने देखा और इस वाक्य की सच्चाई को बताने के लिए हमारे पासे स्कोर्ट में यह गवावी मौजूद है तो चलो उस रात की सारी कहानी जच साब के सामने सच सच बताओ तुम्हें डरने की ज़रूर नहीं पुष्पा और मैं दोनों एक ही गाओं के हैं बहुत समय से हम दोनों का चक्कर चल रहा था और उसकी शादी होने के बाद मुझे पता लगा कि वेदा एक नंबर का गुंडा है तो मैंने डर के मारे उससे बात करना बंद कर दिया थोड़ा सबर रखिए उसे पूरा सच तो भूलने दीजिए अप्जेक्शन ओवरूल अपनी बात पूरी करो कल पुष्पा ने मुझ बार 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 एक ही बात करने लगी पिताजी को बता दूंगी उसके बाद पुष्पा ने चुले के उपर सलिया गरम करना शुरू किया उसे डराने के लिए ताकि वो अपना मुझ ना खोले तभी इस बच्ची ने कोहता हाथ में उठा के पुष्पा की गर्दन पे जोर स के वार किया वो वार इतना तेज था कि पुष्पा सहन नहीं कर पाई और वो लड़कडाते हुए उस चुले पर गिर के जल गई इससे पहले कि मैं पुष्पा को आग से बचा पाता उसकी बेटी के तेज वार से ही उसकी जान चली गई थी इस बच्ची की भी कोई गलती नहीं है और नहीं मेरी कोई गलती है मैडम जी आप मुझे उस वेदा से बचा लीजे मैडम जी अब्जेक्शन और मेरे काबिल दोस्त इस केस को दूसरी तरफ लेकर जा रहे हैं उस दिन कुछ और ही हुआ था पुष्पा का बेरहमी से कतल कर के इस बच्ची के साथ गैंग रेप किया गया इस चोटी सी बच्ची का क्या कोई बलातकर कर सकता है मडम बीरा और उसके दोस्तों ने किया था इस केस के इन्वेस्टीगेटिंग ओफिसर मिस्टर रुद्र भी हाँ है आप इनसे पूछ सकती है यह जो कह रहा है वो सच कह रहा है मैंने पर्सनली इस केस को इन्वेस्टीगेट किया है सर पर गहरी चोट और ज्यादा खून बह जाने से उसकी वहीं मौत हो गई इस केस की सचाई जानने के लिए बच्ची का मेडिकल एग्जामिनेशन करवाना होगा बिलकुल कीजिए इन्वेस्टीगेशन चलने दीजिए मुझरिम को सजा मिलने ही चाहिए मैडम अपनी ही मां का कतल करना बच्ची कितने गुस्से भरी होगी ना जाने इसने कितने और वेदा जैसा गयार जिमेदार बाप तो किसी भी बच्चे की जिन्दगी नर्क बन जाएगी यूर ओनर मेरी एक रिक्वेस्ट है इस केस के खात्म होने तक इस बच्ची को जुडिशल कस्टडी में रखा जाए तो मुझे लगता है कि इससे बच्ची की सुरक्षा भी होगी दोनों पक्षों की तरफ से दलीले सुने के बाद कनक की साथ बलातकार हुआ या नहीं ये साबित करने के लिए कोट पुलिस की देख रेक में जल्दी से जाच करने की सक्त हिदायत देती है और अगले सुनवाई तक कनक को बालग्रे में रखने की हिदायत देती है साथ ही इस केस की सुनवाई से पहले सारे एविडेंस इकटा करने की पुलिस को हिदायत देती है दोनों पक्षों की दलीलों को सुनने की बाद कोट इस नतीजे पे पहुँची है कि कनक के साथ कोई बलातकार नहीं हुआ है बलकि सारी सबूत यही कह रहे हैं कि छोटी सी बच्ची ने अपनी मा पुश्पा का खून किया है इसलिए बालिक होने तक कनक को बालसुदार ग्रिया में रखा जाएगा दे कोट इसके पिता ने कोट के सामने बहुत ही हंगामा की और पुलिस को भी चाकू मारा वो एक नंबर का गुंडा है यही जाएगा है ऐसा हुआ था क्या दस साल पहले होई कहानी को वापस याद करके इधर उधर जवान लड़की को लेकर बदला लेना चाहते हो कैसे पिता हो अरे तुम्हारी बेटी बड़ी हो गई है किसी बेवकूफ लड़के से इसकी शादी करके अपने जिम्मदारी निभाओ रात में खाई थाली को धोकर उसी थाली में खाते है न ऐसा ही समझ लो अरे वासना का हिसाब नहीं होता मेरी बात सुनो और 10-20 सालों में यह दुनिया और जादा बिगड़ जाएगी और तुम मेरी बात सुनो हर दिन, हर गंटा, हर मिनट किसी न किसी लड़की का बलतकार होता रहेगा कि अब हर लड़की हथियार लेकर सबको मारूंगी मारूंगी बोलकर खड़ी तो नहीं हो सकती न इसलिए और तो को समझोता करके आगे बढ़ जाना चाहिए अब और क्या बोलू कि कि कनक ये जो औरत है ये कुल की कलंक है चाहे कुछ भी हो जाए इसे छोड़ना मत इस औरत को मार डालो ठीक है पीता जी तुम मुझे मार डालोगी लड़की के मर्जी के बिना अगर उसे किसी ने भी होट लगाया तो उसका भी मैं यही हाल करूँगी काड़ दूँगी उसे भी मैं अगर किसी ने तो मारी बहन को छुआ तो तुम्हें बहुत बुरा लगता है लेकिन तुम लोग वही काम हमारे साथ करते हो आज उन लोगों को खत्म करके ही रहोगी प्रबगी कि अ कि अ हुआ ने हुआशिए और दयमें सेट ने हुआशिया। कर्सटेज जब्टों विया गत्याओा प्रादों एले और भोल्डिन दोल्डिन को साझे दूजाँ आपे Crystal अदितत आपेर साथी फिस्सार मेंगीम इताल प्लिए बर्श का है व्रेदाना का इंट्रोकी बच्चि के रहना का गया है वंसोरी आए आप रोकते क्यों नहीं मैडम मुझे माफ कर दे वेडा उससे भोलो गई थी मुझे माफ कर दे वेडा तुझे माफ कर दूँ बेटी जब पैदा होती है तो बाप उसे सीने से लगा कर प्यार से अपनी जान से भी ज्यादा चाहता है और ऐसी बेटी के साथ तुम जैसे नीच लोगों ने जबरदस्ती किया और कहते हो कि माफ कर दूँ बलात कार करने पर पांच या दस साल की सजा होगी उसके बाद तुम लोग वापस बाहर आ जाओगे उस लड़की का क्या उसके परिवार का क्या जिनकी कोई गलती नहीं उन्हें नर्क भोगना पड़ता है और कहते हो कि माफ कर दूँ जो लड़की बस खुशी-खुशी जीना चाहती है तुम उसकी जिंदगी को तबाह कर देते हो और कहते हो कि माफ कर दूँ लड़की होना अभी शाप है क्या गुना है जिंदगी भर नफरत होती है मर्दों से और कहते हो माफ कर दूँ तुम जैसे घटिया लोग औरतों को कुछ नहीं समझते अपनी इच्छा पूरी करने के लिए तुम किसी भी हद तक गिर जाते हो सिर्फ बलातकारी ही नहीं अगर लड़की को बुरी नजर से देखे भी तो ऐसे आदमी के टुकडे-टुकडे कर देने चाहिए कि वेदा मैंने तुम्हें अभी तक अरेस्ट क्यों नहीं किया यह जानते हो लॉयर गिर्जा जब मुझसे मिलने आई थी तब मुझे सच्चाई का पता चला मैं एक पोलिस ओफिसर हो और तुम्हें अरेस्ट करके जेल में डालना मेरे लिए बड़ी बात नहीं है लेकिन मैंने एक लड़की की तरह सोचा मेरी आत्मा नहीं मानी इसलिए तुम्हारी बेटी को उन्हें मारने दिया और मैं इंतजार करती रही यह सब होने के बाद तो तुम जैसे पत्थर दिल इंसान को खुश होना चाहिए अब तो तुम्हें भी अपने इस पत्थर दिल को पिगला कर अपनी आखों में आशू लाना चाहिए कनक ऐसा क्यों नहीं हुआ क्योंकि तुम लोगों को अभी भी सच्चाई नहीं मालो कि उसे लेकर आओ ठीक है मेंडम क्या हुआ था परी बोलो मैं चीजे छोड़ूगा नहीं याद रखना मैं कि यह देख लूगा देख लूगा तुम याद रखने किस पे हाथ उठाया है मुझे लगा था यह पागल कुत्ते मेरे पीछे आएंगे तो मैं वहीं पर गन्ने के खेत में छुप गई काफी देर तक इंतजार किया लेकिन वो लोग नहीं आए जब मैं खेत से बाहर आई तो देखा कि अरे राक्षस कढ़ी के मैं नहीं मिली तो बच्ची के साथ वेदा अभी खतम नहीं हुआ है अभी और भी बहुत कुछ बाकी है जा उसे लेकर आओ तुम्हारे साथ रहकर दूखा दिया इस धोके बाजने परी जब जब तुम्हारे पास आने की कोशिश की तब तब ये रोकता रहा इसने इसे मारने की कोशिश की पर ये काम्याब नहीं हुआ तुम दोनों जिन्दा रहो परी के जरिये सच्चा ही जाहिर हो जाती इसने तुम्हारे बारे में बीरा को पहले से बता दिया ताकि वो तुम्हें मार सके चल अब जल्दी बोल ये रुखो रुखो ये तुम्हों तुम्हों अरे प्तादल कुट्टो तुम्हों लोगोने छोटी पच्ची की जिंदगी फर्वास कर्दी कनक, कनक, कनक को बरवास कर दिया तुम्हों लोगोने कनक, कनक, उठो कनक, उठो कनक कर दूर संब्सक्राइट गजए अरे पज़री कहीं के, वो छोटी सी पच्ची है, जरसे लोग तो साड़ी में लिप्टे हुए कुद्रे को भी नहीं छोड़ोगे वो आदमी मा बेहन का रिष्टा नहीं समझता वो आदमी मर्द नहीं कहलाता वो राक्षास कहलाता है तेरी तु आज़ी तु आज़ी तु आज़े पाफ करने बेदाश्ट हुआ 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 Rights हुई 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 जब उस दिन मैंने इन दोनों को देखा तब मुझे पहली बार यह एसास हुआ कि इंसानियत फर्ज से बड़ी हो दिये आठ साल की कनक ने अपनी मा को तड़प कर मरते देखा फिर अपने बाप से पिछड़ गई और बिना जुर्म के सजा भी भुकती उसका पूरा बच्पन जील में बीता वो तरी नहीं बलकि जूतने के बाद उसनी किसी को भी नहीं बख्षा में कि हुआ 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 है हुआ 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 है मेरी बेटी के साथ तुमने जो किया तुम ही कभी सुखी नहीं रहोगे पेड़ के रगा कहा मेलेंगे बोलो हुआ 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 है